हलो SPS Astrology lovers, this is अगर प्रताप सिंग and you are watching SPS Astrology दोस्तों आज का विचार लेते हैं और आज का विचार है वो हमें भेजा है के राज शेखर जी ने और ये लिखते हैं सर अगर 12 घर में शनी इन मेश रासी तो नीलं तो नहीं पहन सकते तो क्या लोहे का चल्ला पहन सकते हैं पहरी बार तो शनी आपके 12th house में है और अपने debilitation में है तो यहां शनी का जैनिसोन आप नहीं पहन सकते हैं लेकिन आपने पूछा है कि लोहे का चल्ला पहन सकते हैं देखिए लोहे का चल्ला आप पहन सकते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है लेकिन लोह जो है वो सबको सूट नहीं करता है अगर आपका एसंडेंट क्याप्रिकॉन है एकुरेस है जैमना है वर्गो है टॉरस है लिब्रा है यानि एसंडेंट का जो लॉड है व शनी किसी भी हाउस में हो तो आप शनी का चल्ला पहन सकते हैं और चल्ला पहनाने की जो मेन वज़ा होती है यानि अगर आप चल्ला पहन रहे हैं या मतलब जो भी आज कल वो आपने दिखा होगा की काले घोडे की नाल वगेरा ही सारी चीज़ें जो बताई जाती है तो वो पहनाए क्यों जाता है वो पहनाए इसले जाता है कि शनी के दुस्परभावं से आपकी रक्षा हो यानि आपके उपरकोई तकलीफ चल रही है कोई कस्ट हो रहा है कोई परिशानी हो रही है तब आप शनी का चल्ला पहन सकते हैं शनी की साड़े नहीं हो रहा है यानि किसी इंसान का गुस्सा इतना जादा है जो दूसरे लोग उस शक्र में परेशान हो तब भी आप शनी का छल्ला पहना सकते हैं उनको ताकि थोड़ा बहुत कंट्रोल जो है वो उनके उपर बढ़े तो इस थरीके से शनी को चीजों को ठीक करने के लिए यानि परेशानी से बचने के लिए शनी का चल्ला पहना जाता है और कोई इंसान अगर कंट्रोल में नहीं आ रहा है तो उसको कंट्रोल करने के लिए शनी का चल्ला पहना जाता है और शनी के लिए आपको चल्ले के लिए आपको यह नहीं देखना है कि शनी कहां को बैठा ह हुआ है कौन से हाउस में है डेपलिटेशन में है लेकिन आपको लगन को जरूर देखना है लगन जो है वो शनी का मित्र होना चाहिए तब ही आप शनी का चल्ला पहन अंशनी के बारे में जाना चाहते हैं इसके लिए आप कि शनी को छनल को सब्क्राइब कर सके हैं और अगर आप हमसे बात करना चाहें विछ पlight कार मसे मरध हीलों नाया और बीकर सकते and so guys, stick care, love you all and good fun.